अस्सलाम वालेकुम guys, hope you all are well. आज की वीडियो उन लड़कियों के लिए होने वाली है जो ओपन पोर की प्रॉब्लम का शिकार हैं और वो उससे छुटकारा हासिल करना चाहती हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको चंद इस तरह के स्टेप्स बताऊंगी जिसको फॉलो करके आप open pores की प्रॉब्लम का काफ़ी हद तक solution निकाल सकते हैं। लेकिन एक बात को जहन में रखें कि जो pores हैं वो हमारी स्किन पे एक नेचुरल चीज़ है। हम इसको श्रिंक कर सकते हैं, मिनिमाइज़ कर सकते हैं, लेकिन इसको रिमूव नहीं कर सकते। ना तो हमें इनको रिमूव करने की ज़रूरत है और ना ही हम कर सकते हैं। तो चलें फिर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं अपनी बॉडी की केयर से, जिसके लिए हमें जो है अपनी हेल्थ को अच्छा रखना होगा। अपनी हेल्थ में जो है वो डेली रूटीन में हमें जो है वाटर का इंटेक ज़्यादा लेना होगा, वाटर के साथ साथ फ्रूट्स का इंटेक ज़्यादा से ज़्यादा करना होगा और उसके साथ साथ एक्सरसाइज को भी अपनी डेली रूटीन के अंदर जो है वो ऐड ऑन करना पड़ेगा, क्योंकि एक्सरसाइज से, वाटर से और फ्रूट से जो है हमारी जो बॉडी है वो हेल्दी रहेगी। बॉडी हेल्दी रहेगी तो हमारा फेस जो है वो ऑटोमेटिकली ब्यूटीफुल लगेगा और जो है हेल्दी फील होगा। उसके बाद आपको एक बहुत अच्छी सी स्किन केयर फॉलो करनी है। स्किन केयर फॉलो करने से मुराद मेरा हरगिज़ नहीं ये नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करें, महंगे महंगे प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करें। आपको जस्ट एक बात का ख्याल रखना है कि अगर आपको open pores की शिकायत है तो आपको जो है वो एक ऐसा क्लिनज़र लेना है जो कि जेल बेस्ड हो। सारे प्रोडक्ट्स कोशिश करें वो वाले यूज़ करें जो जेल बेस्ड हों और उसके साथ साथ नॉर्मल टू ऑयली स्किन के लिए हों। यहाँ पे मैं आपको सईद गनी की दो जो हैं वो फेस वॉश दिखा रही हूँ, आप इनमें से कोई भी परचेज़ कर सकते हैं और आपने दिन में दो दफ़ा जो है ज़रूर फेस वॉश करना है, एक सुबह को एक शाम को। उसके बाद आपको मॉइस्चराइज़र बिल्कुल भी स्किप नहीं करना और मॉइस्चराइज़र के लिए भी बेस्ट यही ऑप्शन है कि आप जेल बेस्ड मॉइस्चराइज़र इस्तेमाल करें, क्योंकि जो जेल बेस्ड मॉइस्चराइज़र्स होते हैं वो ऑटोमेटिकली आपके जो open pores होते हैं उनको श्रिंक करना स्टार्ट कर देते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको लश ऑर्गेनिक का जो है वो मॉइस्चराइज़र दिखा रही हूँ। रिसेंटली मैंने इसका जो है वो रिव्यू भी शेयर किया है, आप उसको भी चेकआउट कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा मॉइस्चराइज़र है, इसने मेरे स्किन पे जितने भी open pores की प्रॉब्लम थी उसको काफ़ी हद तक कम किया है। उसके बाद जो एक नेक्स्ट स्टेप है स्किन केयर में वो है आइसिंग। अगर आप अपनी स्किन पे आइसिंग करती हैं रोज़ तो उससे भी जो आपके pores हैं वो जो है वो टेम्परेरीली श्रिंक हो जाएंगे। अगर आप मेकअप करना चाहें तो उससे पहले भी आप जो है वो आइस अप्लाई करें अपनी स्किन पे, उससे भी आपको जो है वो open pores की प्रॉब्लम नहीं रहेगी और मेकअप काफ़ी सटल रहेगा। मेकअप नहीं भी करना फिर भी अगर आप आइसिंग करती हैं तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स इसके आपकी अपनी स्किन पे दिखाई देंगे। open pores की प्रॉब्लम जो है वो ऑटोमेटिकली कम होती हुई दिखाई देगी आपको। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है एक्सफोलिएशन।
अगर आप अपनी स्किन को वीक में एक से दो दफ़ा एक्सफोलिएट करती हैं तो इससे भी जो इतनी भी डेड स्किन है वो उतर जाएगी और आपके जो पोर्स हैं वो क्लीन होंगे तो ऑटोमेटिकली वो श्रिंक हो जाएंगे और मिनिमाइज़ हो जाएंगे और आपके पोर्स इतने ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं होंगे। जैसे कि मैंने पहले बताया कि पोर्स को मिनिमाइज़ करना हमारा मेन जो है वो एम्बिशन है, ना कि उनको ख़त्म करना। इवन glass skin के अंदर भी जो है वो पोर्स होते हैं। तो इसके बाद अगर आप मेकअप करते हैं तो कभी भी ऐसा मत करें कि आप मेकअप को अप्लाई करते साथ ही जो है उसको सो जाएं। मेकअप को अप्लाई करके आपने बिल्कुल भी सोना नहीं है। आपने जब मेकअप किया है, जब मेकअप की नीड ख़त्म हो गई है तो उसको अच्छे से रिमूव करें और फिर जो है अपनी बाकी की स्किन केयर फॉलो करें। और इसके साथ साथ एक क्ले मास्क भी अपनी जो है वो वीकली रूटीन के अंदर शामिल करें। क्ले मास्क से होता ये है कि आपके स्किन पे जितने भी open pores होते हैं उनको क्लॉग नहीं होने देता और उसके साथ साथ जो है उनको क्लीन करता है और आपकी स्किन पे जितने भी open pores की प्रॉब्लम होती है उसको भी काफ़ी हद तक रिड्यूस करता है। सो, ये थे कुछ स्टेप्स जिनको आपने ज़रूर फॉलो करना है अगर आपको open pores की प्रॉब्लम है। होपफुली आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है वीडियो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। जल्द मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़।